अभी क्या बजरा है टाइम उने तास हो रहा है तो जस लिप्सिक निकालने खाना वाना हो गया यह अभी तक आया नहीं है घर पे दोबधर को मैंने ठीक से खाया नीथा तो भूख लगया तो अभी खाल लिया अचली चपाती बनाने का प्लांड था लेकिन इन्होंने जो है यह गावों से फिश करी मंगवाई थी इनके हमारी लिए और इनके दोस्ट के लिए तो वह आ गई थी करके फिर दाया देर रहता तो खराब हो ज़ती करके मैंने थोड़ा खा लिया और इनके लिए फिर फिर जुज में रख दिया है तो इसलिए जल्दी खा लिया और काफी तो अभी ये लिप्स्टिक लगी हुई है तो इसको निकाल देते हैं उसको निकाल देते हैं उसके पास सो जाएंगे अपन आज सुबह से इतना जादा काम था किचन का क्योंकि कल पूरा दिन जो है मैंने उनली घर का काम किया था जो नॉमल साफ सफाई ये बेटशी चेंज क और दुपैर को मैं जो शूट करते हैं तो दुपैर को मैंने शूट नहीं किया वो क्यों नहीं किया बताती हूँ पहले दो के आती हूँ मेरा एक दम धोने वाला मूड हो चुका है अगी स्टी किस लोउ में यह वी यह को अच्छा है इसके अओपर जो पर ये डिये होते हैं कि अच्क्षी तरह करके में ले चुक्ते आपक यह नखिहां वह ने audiences को है यह बहुत सारी बार बताया है कि I don't do more makeup only lipstick and kajal रहता है तो इसको दबाते ही देखो ऐसे करके आता है जो आप अराम के लगा सकते हो यह देखे यह है वाव स्किन साइंस का Apple Cider Vinegar Face Wash that too foaming वाला and यहां पर आप देख सकते है कि कितनी थोड़ी सी quantity बची है अभी इसमें almost खतम होने वाला it has no paraben, no sulfate, no silicone, no color which is absolutely safe for your skin and यहां पर इसके उपर आप इसके जो भी extracts इसमें mix हुए हैं वो भी आप देख सकते हैं जैसे कि Allura आपको Vitamin B5, Vitamin E, Apple Cider Vinegar, Organic Certified Himalayan and यह जो face wash है आपको एकदम clear skin provide करता है helps purify pores and control blackheads आपको blackheads की problem है तो वो सब भी ठीक हो जाए completely vegan है, cruelty free है gluten free, formulated in USA है, made in Himalayas है 100% vegan जैसे कि मैं पहले भी बता चुकी हूँ and dermatologically tested है इसको use कैसे करना है वो तो आपको साथ में देखके पता ही लग रहा होगा इसके उपर यह cap दी है जो इसके bristles को एकदम neat and clean रखता है and यह एकदम silicone के bristles है जो आपको अच्छा massage भी provide करते हैं उसके अलावा it'll give you a scrubbing thing तो आपको अलग से scrubber भी यूज़ करने की जरूद नहीं है and बस एक बर ऐसे pump देने foaming face wash इस तरह से निकल के आजा link मैंने description box में provide कर दिया आप जरूर check out कीज़ेगा and face wash में number one face wash है तो इसको एक बर जरूर try कीज़ेगा face clean हो चुका है एक अच्छा face wash उसके बाद serum और moisturizer तो आपकी skin जो है बेशक दाग धबबे आते रहते हैं और इनके वैसे भी जाते भी रहते लेकिन आपकी जो skin और वो हमेशा healthy रहेगी so यह रहा वो serum जो मैं आपसे पहले भी share कर चुकी हूँ coin size का लेना है and tap करना है and अभी I'll apply moisturizer so यह रहा वाव का वाइटमिन सी moisturizer packaging इत्ती बढ़िया है and इसके उपर ना ऐसे पंप दिया होता है आपको डबा खुलने की ज़रत नहीं है बस आप यह प्रेस करोगे तो उपर आजाएगा cream यह देखो and उसके बाद उपर से ऐसे निकाल लो and apply कर लो काफी है तो यह देखिए यह है वाव skin science का vitamin C face cream hyaluronic acid जो ingredient है वो her dermat prefer करते है उनका favorite है तो hyaluronic acid जो ingredient है आपको यह सारी चीज़े provide आप देख सकते है it has no paraben, silicon color, fragrance, any mineral oils जो की आपकी skin के लिए एकनम safe है कहीं पे भी आप निकाल के रखेंगे and when you use it, people will get surprised wow what a packaging and कितना easily use करने का procedure है आपको डखन कोल के ऐसे निकालने की ज़रुत नहीं you just need to give up and उपर cream आजाएगी यह देख रहे है मैने थोड़ी सी निकाली है क्योंकि इतनी बहतरी इन cream को हमें waste नहीं करना है बस अपनी skin पे लगाना है तो ऐसे बस आपको dotted dotted लगा के इसको upward motion में अपने skin पे massage कर लेना है and देख रहे है क्या brightness दिख रही है यहाँ पे इसका भी link जो है मैने description box में दे दिया है don't forget to check it out तो अभी तेको skin कितनी fresh and मतलब एकदम breathable वाली skin लग रही है तो links मैने description box में दे दिया है जरूर check out किजेगर, let's continue with the vlog and don't forget to check out the links who cares where we gotta be who cares where we gotta be you know you'll have a good time wherever you're with me let's take it good morning, just up here अभी आठ बज रहे है आठ बज रहे है आठ नही बज रहे है it's quarter to eight oh चाहे हटे है मैने and आलू निकालके रखे है कि आलू फ्रे बना देंगे साथ में क्या बनाएंगे so जहां बढ़ेगा तो चाहे तो रखती है and बाहर का climate कभी अच्छा हो रहा है ठंड़ ठंड़ सा हो रहा है अच्छा लग रहा है इत्ते सारे कपड़े हैं अच्छा निकाल के फोल्ड करने then again washing machine भी on करने है पूम रास्ता कपड़ों वेदेश ब्लॉप हो गया दिखने रहा था यह कपले जादा थे ना इसलिए मैंने क्रील पर डाले था र्णा कर लोगए you asked me how it got here so you don't know how you say we're taking on do yeah we're sinking now कि यह लुकिन और कंसरें एक वर कॉन अच्राओं पर वी बोथ नुहार स्विम नो वरीज़ एस फॉर लेटी उच्छने के वाद ना दस बार ही इधर उधर लेट ने कपन करता रहते हैं पहले तो हाल में लेट जाती थी लेकिन अभी कोफे नहीं है है तो हाँ कल मैंने कुछ बताएगी ना वास्षरूम में जाने से पहले तो यही था क्योंकि पूरा दिन मैंने वीडियो शूट नहीं किया था दोपैर से दो पहले से वीडियो शूट करने का दोचा था तो सोफे वाले वाली है वो आए पर तो क्या बोलते हैं दो बार तो रिटन होगे सोफे थिंकिंग अलॉट क्या करना है क्या करना है तो दुबारा हमने ओर्डर तो दिया है अभी कैसे आएगा क्या बताने तो बहुत दो तीन घंटे लग गये थे सीटिंग और कमफोट उस चीज के बारे में डिसक्रस करते हुए साइजिस के बारे में अब इस बार कैसे आएगे बताने लट सी आये तो जस्ट लेफ्ट ओल होपस होपस ही नहीं कर गड़ बड़ हो जाएग और बैठने में मतलब हॉल में बिल्कुल बैठी नहीं कि चेर्स पर अप्ता बैठा चाहता रही है अभी चिल्डर्न बेडरूम में हूँ तो इतनी वानिंग सारी है न यहां पर दिवार पर जो हाउस का लगावा वो और नीचे जो हाट का बनावा उसमें आदित्याने पर फैमली फोटो बना के रखे है करीवन एक साल चे उपर हो गया होगा उसने ऐसी दिवार पर चिपकाया बड़ मैंने निखाला नहीं वाचलो उसने मैंने चे बनाया है बड़ा प्यार से तो ऐसी रख दिया चाहे देख के आते हैं बन गई होगी में खाना बनाने के लिए मैं प्रवेश कर चुकी हूँ जैसे कि मैंने बताया था कि आलो निकाल लिये हैं तो मैं रोज सोचती हूँ कि सुबह सुबह खाना बना देंगे लेकिन एक बार बैट जाते हो ना और उसके बाद बैटने के बाद अगर फोन पकड़ लो तो पूरा दिन का जो रूटीन है ठप हो जाता है टाइम पर कुछ नहीं होता है इसलिए इस वरी इंपोर्टन कि सुबह के काम खतम होने के बाद अपना फोन या लाप्टप अप पगड़ोगे तो सारी चीज़ जो है टाइम पर चलती है तो आज जैसी ब्रेक्वास्ट खतम हुआ और सीधर मैं जाके लेटी नहीं अदर वैस क्या होता है कि मैं थोड़ी देर ले अच्छे से पीसे से पूरा जो है अच्छे तरह से एको साइस में कट चुके है और यह मेरी लोहे की कड़ाई है जिसमें मैंने अल्डी तेल ढाल दीया है तो मेरा खाना बनाने का जू टाइम है मैं आदा खंटा 20 मिनट में बन जाता है तो मैं पहले गैस वान कर देती तेल चड़ा देती हूँ और उसके बाद इन कटर्स की मदद से जब सब्जेयां काट देती हूँ तो बहुत जल्दी कट जाता है बाकियों की तरह आई डूंट पहले बैट के आदा घंटा काट हो फिर उसको रखो फिर चड़ाओ ऐसे नहीं करती हूँ मैं यह रिपीटिडली इस कर सकते हो तो यहां पर आलू फ्राय बहुत लोगों का एकदम चिप चिप हो जाता है अलग अलग नहीं आते हैं पीसिस हो इसलिए क्योंकि वो लोग नमक मिर्ची हल्दी बाद में आड़ करते लेकिन जैसे आप आलू फ्राय करना चाहते हैं आलू डालते ही आप जो है नम ट्राय करना और यहां पर मैं चावल भी दोरी हूं चावल भी रख दूंगी उसके अलावा आम थिंकिंग टू प्रिपेर वन दाल एंडाल एवरी डेय होती है हमारे घर में तो डाइट में अगर आप दाल पका आड़ करोगी एक कटोरी बहुत लोग को किसी की मतलब जायत लोग को क्या होता है दाल पसंद नहीं होती है सबजियां दादा पसंद होती है इस नौट अबाट पसंद बट अगर आप अपने वेट लॉस जरनी में हो तो एक कटोरी दाल पका होनी चे एक कटोरी कोई सबजी पका होनी चे अगर फ्राय है तो दो स्पून काफी है तो य मैं रख चुकी हूं और इनका तो आज फास्ट है तो मुझे पहले नहीं बता या था तो जैसे में ब्रेकवस्ट बनाने जा रहे थी किछन में घुशित तब इन्हों ने बोला क्योंकि याद नहीं रहते हैं आजकल तो कुछ मेरे को जनरल ही डेट कुछ याद ही नहीं रहते तो वो याद रहेगा तो क्या किस दिन है वो याद रहेगा तो भूल जाते हैं सब कुछ ऐसा हो जाते हैं तो यहां पर मैंने डिरेक्ली फ्रेंच टोट जासता है वैसा बना दी क्योंकि ब्रेट के पीसस ओनली दो ही है तो ऐसे डिरेक्ली बनाने में भी काफी टेस्टी लगता है और बच्चों को भी पसंद है अकर यह खा रहे होते हैं तो मैंने सोचा था कि जो सूजी के दोसे होत सबसे अजिस्ट्में निकल जाते हैं मैं ब्रेक्वाक बनाने वाली थी लेकिन अग्वास्ट है वहने को याद नहीं था अग्वास्ट है मैं एक आपल एंड थोड़े से ड्राइकोर्स खालू हो जाएगा एंड खाना जो है थोड़ा अर्ली खालूंगी तो जल्दी से यह गोड़ा यमी तो फ्रेंच टोस बना मैं लब डाल देते हैं इसको कैसे कि मैंने दिखाया है इजी प्रॉसस है तो वह बना दिया एंड खाना भी बन चुका है अल्मूस्ट बस डाल का तड़का लगाना है आलू फ्राय बन चुका है तो खाना रेडी है पेट में बड़ा सा थोड़ा हो रहा है थोड़ा है मैं जाने बड़ा और दम एंप सैरय आफने आफिस जाने तो आज दस बजे है पुरा काम खातरetted क्या स्था दाल में जो है तीन दाले निक्स करिये ल्य तू दाल एक शना दाल और एक लाल वालि दाल कॉन से होती है मसूर की दाल वाली की को मिक्स करके दाल बनाई है कल मैंने पत्ते वाली दाल बनाई की तो दाल डीपोल्ट आपके डाइट में हमेशे रहने ही चाहिए और बहुत लग जो है वेट लॉस अपडेट पूछ रहे हैं तो जब भी I travel here and there मेरा जो वेट लॉस का जो जर्नी है वो हो जाता है तो अगेन I have put on 2kg तो यह एक अच्छी बात है कि जब मैं कहीं जा रही हूं 2kg ही put on बट क्या करें कुछ अच्छी चीज चाहिए तो महनत तो करनी पड़ती है ना गंदी जीज जो है वो तो फ्री में बिना महनत क्या जाती है तो चलो अब इसको खिलाने के बाद I'll meet after getting fresh बात है बाइक ले जाना सोच रही थागी विट एफेस के रहे हैं घुजे दरौजा और दो कबूतर यि attributes भी दो कबूतर ऑखका रही होए हाँ ? पीजिन, पीजिन पही है, कि नि देखें दरा? Woodsam oh मेल मारिसहच़ेट souhaऊई इचहहे कभूतर , दिखा दिखा ज़र हाँ, छही मिंगे हैड हम गायबोगर, हैं तो दो कभूतर राती है गंन मचा हaid दो आपे उनको बाहर कैसा भाईजे समझ में नहीं आँड़ो एट फूल के रख रही हूं तो बागी कब उतुर भी आ रहे हैं बंद करने तो बोल जाता है का करें एंड बाइक स्टार्ट नहीं हुए मुझे सांड और अभी आएंगे रूपर इसके लिए और आप यहां तो अम्बेरा नहीं दो आपको आगया अभी शेट को बेज दिया है नहीं हाँ हां तो देन करने का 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 किसा व्हां से बोला था हम इसको छोटू लेके जा रहे है मार बाइक की सी बाइक तार लो लेई बैट की स्थाल एदा की सांड़ इसके बैखे मारे खोटा नहीं है तो इसके बाइक भाइए खत्म होगे यह बेरा रंबा वाला ट्राइक कौड भाइंगे तेने एसमें वाइधेंगल फाहलना फेट ओड़ लिए आपकर हुए प्वावी घ्रसरपश्ट ओव की वो कब रहे हैं जा सोटों कि दो करें अदेल करें बावाद सांदी करें अपर इसे देखा जा सकते हैं लेखना मेरा आहे आनी के लिए में आणी के लिए ज्याने के लाए गलाई तो मेरा टाइम बेस हो रहा है तो इनको भी बाई बाई और आज के वीडियो में आपको भी बाई बाई आशा करते हूं कि अच्छा लागा होगा तो जरूर अपना अंगुठा चिपका देना शेयर कर देना और घंटे बजा के सब्सक्राइब कर देना सी यू इन मैं नेक्स वीडियो तिल देन टेक केर बाई बाई